इलाई जी के आठ अचूप तोटके दोस्तो आपका स्वागत है चमतकारी तोटके चैनल में इस चैनल के माधियम से हम आपको कुछ ऐसे चमतकारी तोटके बताते हैं और उनकी चर्चा करते हैं जिससे आपका जीवन और सुखदमाई हो जाता है और आप माला माल हो जाते हो और जीवन में आगी ही आगे बढ़ते हो तो जुड़े ने ये चमतकारी तोटके चैनल के साथ सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और कमेंट धरूर करें आज हम जानेंगे इलाईची के आठ अचूप तोटकें भारत में इलाईची का प्रयोग प्राचिनका से च चाहे वो पुजापाठ हो, मसाले हो या मिठाय बनाने का कारिया हो सभी में इलाईची का प्रयोग होता है चाय में इलाईची डालने से उसका स्वात बढ़ जाता है जोतीश के अनुसार हम आपको इलाईची के कुछ ऐसे अचूप लेकिन सरल उपाई या तोटके बता रह है तो एक लोटा जल लेकर दो बड़ी इलाईची डाल कर पानी के आदा होने तक उबाले फिर इस पानी को अपने नहाने वाले पानी में मिलाकर स्नान करें स्नान करते वक्त पवित्रता का ध्यान रखें वहां से जुड़े मामलों में भी यह बहुत ही लापकारी है नहाते इस समय शुक्त्र के निम्नश लोक का पाट करें ओम जैंति मंगला काली भद्रकाली शिक्र विवा के लिए यदि विवा में विलम हो रहा है तो यह प्रयोग शुक्लप्रक्ष के प्रतम गुरुवार को किया जा सकता है इस प्रयोग में मंदिल में गुरुवार की शाम को दो हरी इलाईची के साथ पांच प्रकार की मिठाई और शुद घी के दीपक के साथ जल अर्पित करना चाहिए यदि स्त्री है तो पीले गुरुवार करे और पुरूश है तो शुकुरुवार करे पती पत्नी में प्रेम स्थापित करनी के लिए अगर पती का पत्नी के प्रती प्यार कम हो गया हो तो श्री कृष्ण का स्मरन कर शुकुरुवार के दिन तीन इलाईची अपने बदन से स्पर्श करके पल्लू या रुमाल में बांध कर अपने पास ही रखे शनिवार की सुबह वो इलाईची पीस कर किसी भी वेंजन में मिला कर पती को खिला दे ऐसा तीन शुक्रवार को करना है सो लाभ मिलेगा इसके अलावा यह उपाय रविवार को भी कर सकते हैं शिक्षा में सफलता के लिए शुक्ल पक्ष के पहले व्रस्पतिवार को सुरिया से ठीक आदा घंटा पहले बढ़ के पत्ते पर पांच अलग-अलग प्रकार की मिठाईया तथा दो छोटी इलाईची पीपल के व्रिक्ष के नीचे शद्दा भाव से रखे और अपनी शि शिद्रता दूर करने हैं तो किसी दरिद्र असाय या हिजडों को एक सिक्का दान करें साथ युसे हरी इलाईची खिलाए ऐसा जब भी मौका मिले करते रहें यदि ये टोटका नहीं कर सकते हैं और धन्वान बनना चाहते हैं तो आप अपने पर्स में हमेशा पांच इलाईची फीले वस्त्र के साथ किसी गरीब को दान दे यह उपाय कम से कम पांच गुरुवार करें इस उपाय से अविश्य लाब होगा वेतन और प्रमोशन के लिए अगर लाग मेनत करने पर भी मन जहां वेतन या प्रमोशन नहीं बिल रहा है तो आज से ही रोज रात मे एक हरे कपड़े में एक इलाईची को बांद कर तक्ये के निचे रखकर सो जाए अब प्राता हक उसे घर के किसी बहारी वेक्ति को दे दीजे कारिय की सफलता है तुम किसी महत्तपुन कारिय से बहार जा रहे हैं तो प्राता कार तीन इलाईची दाए हाथ के मुट्टी में रखे और श्रीम श्रीम बोले और फिर उसे ठोले खाने के बाद बहार जाए ऐसे ही चमतकारी टोट के जानने के लिए जुड़े रहे चमतकारी टोट के चैनल के साथ लाइक करें सब्सक्राइब करें शेर करें और कमेंट जरूर करें